लोगडाउन के बीच दिल्ली के इंडिया गेट पर आज दो लगशरी बसों में कई विदेशियों को जाते देखा गया बसों में सोशल डिस्टिंसिंग के कायम नियम और कानू नदारत थे इसे में बड़ा सवाल ये है कि इनको किसकी इजाज़त मिली थी बस से इधर उधर जाने की वहीं इंडिया गेट पर मौझूद ट्राफिक पुलिस के सिपायों ने इने रोका और फिर जाने दिया सवाल पूछने पर ट्राफिक पुलिस वालों ने कहा कि इनके पास परमिशन है हाला कि उन्होंने ये नहीं बताया कि वे कहां जा रहे हैं पूरे मामले का जाइजा लिया है संबादाता बिलाल सब्जवारी में में सब्दार के संब्सक्राइजार में प्ली में कि मैंताया कि में आपिरो लिदे लूलू Темल ौइज वे लिग्यों सब्सक्रा और कि यहां के लोग जिनका यह कहना था कि इस संबंद में हम कोई जवाब नहीं दे सकते यह दो टूरिस्ट बसे थी इसमें लोग फॉरन के लोग ते इन का यह कहना है कि पर्मिशन थी लेकिन इस सच्चिसेशन के अंदर इनको पर्मिशन कैसे दी किस ने दी यह अपना आप में सवाल खाड़ा करता है लेकिन यहां के पुलिस वालों को यह चाहना आप हमारे अधीकारियों से बात कीजिए तो आप रिपोर्ट देख रहे थे हमारे समबाताता बिलाल सब्जवारी की जो हमार साथ अब लाइव चुड़ गए इस खबर पर बिलाल दो बसे भरकर विदेशी नागरिक जो हैं वो आज दिल्ली गेट से इंडिया गेट से पास हुए हैं और इनको लेके कोई इंफर्मेशन कोई बताने को यहां पर राजी नहीं है पूरा मामला आखिर क्या है हमने देखा कि आप लगातार पुलिस वालों से पूछ रहे थे लेकिन कोई कुछ बताने को तैयार नहीं था देखिए हमने बस के अंदर भी जाकर इन लोगों से बात करने की कोशिश की तब हमें किसी तरह को कोई रेपलाई नहीं बिल पाया इनके साथ जो टूरिस गाइड था उससे हमने जानने की कोशिश की उसने कोई रेपलाई नहीं दिया वो जो टूरिस जो खुद इनके साथ मौजूद थे, उन्हों ने बात करने की कोशिश की, उन्होंने कोई साटिस्टरी जवाब नी दिया, फिर फाइनली हमने जब पुलिस वालों से पूचा जिन्होंने इनको रोका था, उनके पास भी उसका कोई साटिस्टरी जवाब नी था, सवाल यह होता है कि इस दो बसे के अंदर जो लग्जुरी बसे थी जिसमें फॉरन टूरिस्ट हमें देखने को मिल रही थे और एक बस में मिनीमम सौक के लोग के करीब लोग थे और दोनों बसे को मिला ली जाए तो तकरीबं टू हंडेड यह फॉरनर थे और जब आज सोशल डिस् के अंदर भर के देरदून से दिल्ली भेज देना यह किसने इनको इजाज़त दी और यह कैसे इनको मिल पाई इसी सभी सवालों को जानने के हम कोशिच कर रहे थे लेकिन पुलिस वाले यह तो कह रहे थे कि उनको इजाज़त है इनको परमीशन है अगर इनके पास परमीश जाना है इस फिलाल तो सारी फ्लाइटे बंद है एरपोर्ट सील है तो ये कहां जा रहे थे कौन थे इसकी अपने आप में ये अपना आप में सवाल खड़ा करता है इंडिया गेट पर हम लोग गोजर रहे थे हमने देखा इदो फॉरन बसेज अमें लोग ट्रावल कर रहे है तो हम लोग चौक गए हमने समझने के कोशिश करी हमने अपनी गाड़ी रखवाली हमने शौर्ट बनाने शुरू कर दी है हम लोग इन से बात करने शुरू कर दी लेकिन किसी तरह कभी कोई सैटिसफेक्टरी जवाब नहीं मिल पाए हम लोगों उड़ती हुई नजर आ रही है दिल्ली की सडकों पर जी हाँ बिल्कुल इसे बिल्कुल लॉकडाउन की धज्या उड़ना कह सकते हैं आप सासा आती साथ सबसे बड़ी बात और सबसे महत्पूर्ण बात यह है कि जब इस लॉकडाउन के अंदर जो fundamental precaution है social distancing की उसको maintain करने की बात हर नागरिक पर लागू होती है अभी आपने देखा मरकज में बात चल रही थी कि इन्होंने social distancing में maintain नहीं की इतने सारे लोग मौजूद थे तो फिर यह social distancing एक बस के अंदर 100-100 लोग आपने भर रखे हैं इसी वज़ा से दिल्ली के अंदर बसे नहीं चल रही है ताकि वाइरस एक दूसरे एक का दूसरे में transfer ना हो किसी तरह से यह वाइरस ना पहले यह foreigner लोग है यहाँ पर आएवे ते इनको quarantine क्यों ही किया गया क्या इनको quarantine किया गया या नहीं किया गया यह अपना आप में एक सवाल है आखरी इनको इजाज़त किसने दी कौन लोग है इस पर अपने आप में एक जाच होनी चाहिए इस पर अबधिकारियों को जवाब देना चाहिए कमिशनर पाइस पर सो मो्टेव लेना चाहिए यह बात करते है फोरेंट मिनिस्ट्री देरादूं से कहां ऑपरेट होती है फोरेंट मिनिस्ट्री तो दिली से ऑपरेट होती है जी तो ये तमाम बड़े सवाल हैं कि आखिर lockdown के वक्त इतनी भारी संक्या में विदेशी नागरी का movement कैसे हो सकता है और आखिर ये लोग कहां से आये थे और कहां जा रहे थे बहुत बहुत शुक्रिया बिलाल तमाम जानकारी हम तक पहुचाने हैं